वो इस्तरी है, वो सब कुछ कर सकती है, ये भले फिल्मों का डायलोग आपको लग रहा हो, लेकिन रियल लाइफ में भी ये लाइन एकदम सच है, इस्तरी सच मुछ में बहुत कुछ कर सकती है, ऐसा मैं क्यों कह रहा हूँ, असल में एक घटना ऐसी ही निकल कर सामने आई है, कि पत्री ने शक होने पर, पती की जासूसी की, और जासूसी भी ऐसी वैसी नहीं, बलकि जेम्स बोंड वाली, महिला को जैसे ही शक हुआ कि उसके पती का किसी दूसरी महिला के साथ अफेर है, तो उसने जासूसी करने के लिए तकनीक का सहरा लिया, पती का जन दिन आया, तो पती को स्मार्ट वोच गिफ्ट की वोच में लगा था स्पाई कैमरा यानि गुपचुप तरीके से सब कुछ सचाई अपने भीतर कैच कर लेने वाला कैमरा अब ये पता लगने पर पती ने कोट में तलाक के लिए अर्जी लगा दी है अब आप कहेंगे कि क्या बस यही स्टोरी है नहीं जी बस यह स्टोरी नहीं है यह तो बस एक ट्रेलर है नमस्कार मैं हुमाना और आप देख रहे हैं तापंचायत गाजयबाद के शास्त्री नगर की रहने वाली एक युपती पेशे से वकील है इन दिनों दिल्ली कोर्ट में प्रैक्टिस भी करती है कोर्ट से मिली जानकारी के मताबिक युफती के 2007 में शास्त्री नगर के ही रहने वाले एक युवक से शादी हुई थी शादी के बाद उसके पती का ISR में चैन हो गया तैनाती चंडीगर में हुई हाल ही में युवक दिल्ली के इनकम टेक्स विभाग में तैनात है महिला का आरोब है कि उसका पती दूसरी महिला के चक्कर में फस गया है इसके चलते वो लगातार उससे मार पीट करता है और उससे अलग रहता है बस इसी वजहा से उसने अपने पते पर घरेलू हिंसा का मुकादमा भी दर्ज करा रखा है जब भी वो पती को कहते कि आपका किसी दूसरी महिला के साथ आफेर है तो वो मुकड जाता और जूट बोल जाता अब सच्चाई का पता लगाने के लिए महिला ने एक तरगीव निकाली और मार्केट से कैसी हैंड वोच ले आई जिसमें कैमरा भी फिट था आप कह सकते हैं कि वो स्मार्ट वोच थी पती का बर्थडे आया तो उसके हाथ में महिला ने वो स्मार्ट वोच बांद दी जिसके जरीए वो महिला अपने पती की अब जासूसी करने लगी थी पती के खिलाफ जो भी सबूट मिलता वो उसको स्नैप शोट के जरीए अपने पास रख ले थी पतनी ने कोट में जब मुकदमा दायर किया तो पती के दूसरी महिलाओं के साथ होने वाली चैट के स्क्रेंचोट भी सबूत के तौर पर पेश कर दिये महिला का शक उस समय यकीन में बदला जब उसे पता लगा कि उसका पती दूसरी महिला के साथ जैपूर और जोध़पूर में गूमने जा रहा है उसके जाने से पहले ही उसने अपने पती की वोच को अपने मोबाइल से कनेक्ट कर लिया बाद में जब पती घूमने गया तो उसकी लोकेशन के फोटो वो अपने फोन में लेती चली गई और पती के घर लोटने पर उसने वो सभी फोटो पती को दिखाए जिसके बाद पती भी हक्का बक्कार है गया जिस तरीके से पुलिस बदमाशो और चोरों को पखड़ने के लिए सर्विलांस के मदद लेती है और ठीक उसी तरीके से महिला ने भी पती के कारणामों को बेनकाब करने के लिए स्मार्ट वोच के साथ साथ उसके एंडरोइड मॉबाइल में एक एप इंस्टॉल की इसके ज कर दिया है जबकि पत्री ने इंसाफ की गुहार लगाते हुए कोट में पती के खिलाब फरजी वाड़े का मुकदमा दर्ज कराया है अब देखना दिल्चस्प है कि कोट की तरफ से इस मुआमली में क्या फैसला आता है